नमस्कार किसान भाइयों किसान भाइयों, आज मैं इस वीडियो में आपको सितंबर महीने में बोई जाने वाली कुछ ऐसी खास सब्जियों के बारे में बताऊंगा जिनकी बिजाई अगर आप 15 सितंबर से पहले पहले अपने खेतों में कर देते हैं तो आपको जो इन सब्जियों के मंडी रेट हैं वो और सीज़न के मुकाबले बिल्कुल तिगने चौगने देखने के लिए मिलेंगे, जिसकी वजह से अच्छा खासा मुनाफा आप इन सब्जियों से कमा सकते हैं। वीडियो में पूरी जानकारी आपको देखने के लिए मिलेगी, लेकिन उससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं, ये वीडियो वीडियो पहली बार अगर आप देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा और अगर आपका कोई भी खेती बाड़ी से जुड़ा सवाल है या इस वीडियो से जुड़ा सवाल है तो आप हमसे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता देना चाहता हूँ, सितंबर महीने में जो ये हमारी सब्जियाँ बोई जाती हैं इनमें जो और सीजन के मुकाबले, जैसे गर्मियों के मुकाबले जो बीमारियां हैं वो भी बिल्कुल ना के बराबर आपको देखने के लिए मिलती हैं और जो लागत है वो भी बिल्कुल आपकी आधी आने वाली है और जो मुनाफा है वो बिल्कुल आपको डबल मिलने वाला है। तो वीडियो आखिर तक देखिएगा, पसंद आए तो वीडियो लाइक करके जरूर जाइएगा। तो चलिए शुरू करते हैं और जानते हैं इन कुछ खास सब्जियों के बारे में। तो किसान भाइयों, 15 सितंबर से पहले पहले अगर आप अगेती मटर की खेती कर लेते हैं तो बहुत ही अच्छे रिजल्ट और साथ ही साथ जो इसके आसमान छूते रेट आपको मिलने वाले हैं, जिससे बहुत ही अच्छा खासा मुनाफा आप कमा सकते हैं। किसान भाइयों, अगेती मटर की खेती करने में दोस्तों आपको जो सावधानी रखनी है वो ये, अगर आपके यहाँ का जो टेम्परेचर है वो 32 डिग्री से नीचे है या 32 डिग्री है तभी आप अपने खेत में मटर की चुवाई कर सकते हैं। अगर 32 डिग्री से ज़्यादा अगर आपका टेम्परेचर आपके यहाँ बना हुआ है तो आप अगेती मटर लगाने का बिल्कुल भी ना सोचें, क्योंकि इसमें आपको ढेरों बीमारियाँ और तरह तरह के नुकसान आपको देखने के लिए मिल सकते हैं। तो इसीलिए अगर आपके यहाँ पे 32 डिग्री टेम्परेचर है या उससे नीचे है तो आप बेफिक्र होकर अभी अगेती मटर की खेती कर सकते हैं और बहुत ही अच्छा खासा मुनाफा कमा सकते हैं। दूसरे नंबर पर जो खेती आती है वो आती है दोस्तों जुकनी की खेती। अगर आप जुकनी की खेती अगर अपने खेत में 15 सितंबर से पहले पहले इसकी भी बिजाई कर देते हैं तो बहुत ही अच्छे रिजल्ट और साथ ही साथ जो इसके मार्केट जो हमारे मंडी के रेट रहते हैं वो बहुत ही आसमान छूते रहते हैं, जिसके रेट दोस्तों बहुत ही शानदार आपको देखने के लिए मिल सकते हैं। इसको हम छप्पन कद्दू के नाम से भी जान सकते हैं। तस्वीर में आप इसकी तस्वीर देख सकते हैं। तीसरे नंबर की जो खेती है वो है किसान भाइयों खीरे की खेती। देखिए खीरे के जो मार्केट रेट रहते हैं वो बहुत ही शानदार पूरे साल चलते रहते हैं। अगर इस समय पर आप दोस्तों ठाट वाला जो हमारा मचान वाला जो खीरा है अगर उसकी खेती अगर आप कर लेते हैं तो बहुत ही अच्छे जो उसके रेट हैं वो आपको मिल जाएंगे। मात्र दो महीने में आपका खीरा तैयार हो जाता है। आज से दो महीने बाद जो आपके इसके रेट मिलने वाले हैं बहुत ही अच्छे खासे बनते हैं, जिसकी वजह से बहुत ही अच्छा खासा मुनाफा आप इस फसल से कमा सकते हैं। तीसरे नंबर की जो फसल आती है वो आता है दोस्तों हमारा टिंडा। देखिए टिंडे की खेती भी अगर आप करते हैं सितंबर महीने में तो इस समय का जो टिंडा है दोस्तों उस समय पर जाकर इसकी जो डिमांड है बहुत ही अच्छी खासी रहती है सर्दियों में, जिसके जो रेट हैं दोस्तों बहुत ही अच्छे खासे लगभग 40 से 50 रुपए किलो तक आपको मिल जाते हैं। तो छप्पन टिंडे की दोस्तों अगर आप अपने खेत में बिजाई कर लेते हैं, खेती कर लेते हैं तो इसके भी जो रेट हैं मार्केट रेट बहुत ही अच्छे बनने हैं, चाहे आप हमेशा की तरह दोस्तों गूगल पर जाकर भी चेक कर सकते हैं। ये हो गई दोस्तों हमारी दोस्तों चौथी। अगर हम पांचवी खेती के बारे में बात करें तो पांचवी खेती दोस्तों है स्ट्रॉबेरी की खेती। देखिए स्ट्रॉबेरी के जो रेट हैं वो आज के समय में हमेशा हर साल दोस्तों देखे जाते हैं, बहुत ही शानदार और अच्छे इसके रेट मिलते हैं। अगर आप इसको अगेती में अगर आप लगाएंगे पंद्रह सितंबर से पहले पहले अगर आप इसको जो पौध है वो बनाकर अपने खेतों में लगा देंगे तो इसके जो रेट हैं दोस्तों, शुरू के जो रेट रहते हैं बहुत ही अच्छे इसके रेट रहते हैं। आपने देखा होगा मार्केट में छोटे-छोटे इसके बॉक्स मिलते हैं, लगभग सौ रुपये तक का दोस्तों वो बॉक्स आपको मार्केट में मिलता है जो अगेती वाली स्ट्रॉबेरी होती हैं। तो आप अगेती स्ट्रॉबेरी की खेती करके भी बहुत ही अच्छा मुनाफा कमा सकते हैं। हमारी छठे नंबर पर जो खेती है वो है दोस्तों ब्रोकली की खेती। देखिए इस समय पर अगर आप हरी वाली जो हमारी गोभी होती है जिसको ब्रोकली बोलते हैं उसकी खेती अगर कर लेते हैं तो ब्रोकली हमारी एग्जोटिक जो हमारी वेजिटेबल्स होती हैं उसमें आती है। इसके जो रेट रहते हैं बहुत ही अच्छे खासे रहते हैं और आजकल इसकी जो डिमांड है बहुत ही ज़्यादा हो गई है क्योंकि लोग दोस्तों सेहत की तरफ अच्छा खासा ध्यान दे रहे हैं। तो मंडी में दोस्तों अगर आप इसको लेकर जाते हैं तो सबसे पहले आपकी जो ब्रोकली है दोस्तों वो धड़ापड़ बिक जाती है और बहुत ही अच्छे इसके रेट हर साल बने रहते हैं। चाहे अभी भी आप अगर जाके पता करेंगे ब्रोकली का रेट तो वो भी दोस्तों अच्छे खासे कम से कम पचास रुपये किलो से नीचे आपको देखने के लिए नहीं मिलेंगे। देखिए ब्रोकली के साथ में आप गोभी, पत्ता गोभी और जो हमारी ये गोभी वाले सेगमेंट होते हैं इनको भी लगाकर अच्छा खासा मुनाफा ले सकते हैं। ये होगी दोस्तों हमारी छठे नंबर की। सातवें नंबर पर अगर हम बात करें तो सातवें नंबर पर आप लगा सकते हैं शिमला मिर्च। देखिए शिमला मिर्च की जो डिमांड है वो हर साल ही अच्छी खासी पूरे साल बनी रहती है। शिमला मिर्च को अन्य कई दोस्तों चाउमीन के अंदर और भी कई अन्य दोस्तों हमारी जो पूरे साल की जो डिमांड है वो बनी रहती है। इसके जो रेट रहते हैं वो भी आप देख पा रहे हैं कि बहुत ही अच्छे इसके रेट रहते हैं। सितंबर महीने में अगर आप शिमला मिर्च की जो खेती है उसको लगा लेते हैं तो बहुत ही अच्छे रेट रहेंगे। और जो आपका इसमें जो आपका कोई बीमारी जो हमारी लीफ कर्ल वाली बीमारी आती है, पत्ता ऐंठने वाली बीमारी आती है, सितंबर के महीने में लगाई गई जो शिमला मिर्च होती है उसमें जो बीमारियां हैं वो बिल्कुल आधी आपको देखने के लिए मिलेंगी। तो इसीलिए बीमारी भी कम रहेंगी और जो आपके इसके रेट रहते हैं वो भी बहुत ही शानदार आपको मिलेंगे, बहुत ही अच्छी खासी पैदावार के साथ में। तो सातवें नंबर की खेती हमने बता दी है। आठवें नंबर पर दोस्तों आप जो हमारा देसी टमाटर होता है, जो गोल वाला टमाटर है, इसकी अगेती बिजाई अगर कर लेते हैं तो बहुत ही अच्छे इसके जो रेट है मार्केट वाले आपको मिल जाते हैं। देखिए इसमें जो मार्केट का जो मार्केट की डिमांड रहती है जो टमाटर की, वो शुरुआत में दोस्तों बहुत ही अच्छी खासी कम देखने के लिए मिलती है, जिसकी वजह से जो आपके रेट हैं वो आपको ज़्यादा मुनाफा देकर जाते हैं आपके जो टमाटर होते हैं। और बहुत ही अच्छी इनकी जो पैदावार है रहती है, बीमारियाँ भी दोस्तों आपकी इस सीज़न में कम लगती हैं। तो ये थी कुछ सब्जियां जिनको आप सितंबर महीने में लगाकर अच्छी खासी जो मुनाफा है वो कमा सकते हैं। किसान भाइयों पंद्रह सितंबर के अगर हम बात की बात करें तो पंद्रह सितंबर के बाद अगर आप अगेती आलू की बुआई कर देते हैं तो बहुत ही अच्छे और शानदार रेट ले सकते हैं मंडी के, क्योंकि उस समय पर जो आलू आता है मंडी के अंदर दोस्तों आलू इतना ज़्यादा शॉर्टेज होता है, जिसकी वजह से दोस्तों ये जो अगेती आलू हमारा पंद्रह सितंबर के बाद लगाया जाता है, इसके जो रेट रहते हैं वो किसान भाइयों कम से कम पचास रुपये किलो से ऊपर ही रहते हैं। आप चाहें पिछले साल के रेट इस बार के देख सकते हैं गूगल पर जाकर क्या इस समय के मंडी रेट थे। और आप अगेती अगर आप पंद्रह सितंबर के बाद अगर आलू लगा लेते हैं तो गारंटी के साथ आप अच्छा खासा मुनाफा और दोस्तों पैसा बना सकते हैं। तो अगेती आलू की भी खेती कर सकते हैं। अब मैं आपको बताता हूँ, अगर आप बाजार की खेती करते हैं, जैसे छोटी मोटी सब्जियाँ लगाते हैं, जैसे कि हमारी मूली, मेथी, धनिया, पालक, इस तरह की जो हमारी फसलें होती हैं, इनको लगाकर भी आप अच्छा खासा मुनाफा इस समय पर कर सकते हैं। किसान भाइयों, अगर आप अगेती में इस समय पर पंद्रह सितंबर से पहले पहले धनिया, पालक, मेथी, सोया, इस तरह की जो हमारी ये जो फसलें होती हैं बाजार वाली, इनको अगर आप कर लेते हैं तो बहुत ही अच्छे और शानदार इनके रेट दोस्तों शुरुआत में मिल जाते हैं, क्योंकि सर्दियां शुरू ही होती हैं और इनकी जो डिमांड रहती है मंडी के अंदर बहुत ही अच्छी तगड़ी खासी बनी रहती है। हर किसी को साग सब्जी खाना बहुत ही ज़्यादा पसंद होता है, इसीलिए इनके जो मंडी रेट रहते हैं बहुत ही अच्छे रहते हैं। इसके बाद में जो आखिरी नंबर पे मैं आपको फसल बता रहा हूँ, इसमें जो आपको है वो है प्याज की खेती। अगर आप प्याज की खेती भी करते हैं तो प्याज के भी जो रेट हैं दोस्तों वो आप जान ही सकते हैं कितने अच्छे रहते हैं। अगर आप सितंबर के महीने में लगाना चाहें तो प्याज की जो गंठियाँ आती हैं उनको लगाकर दोस्तों अच्छे खासे रेट ले सकते हैं। चाहें तो आप इनको आल बेच सकते हैं, जो इनकी आल बनती है, और चाहें तो इनकी गंठी बनाकर भी प्याज के रूप में इनको बेच सकते हैं। बहुत ही शानदार रेट दोस्तों इन सब्जियों के आपको मिलने वाले हैं। जितनी भी सब्जियां मैंने आपको बताई हैं ये सभी मार्केट डिमांड के हिसाब से ही बताई हैं, जिनके रेट हर साल अच्छे खासे रहते हैं, जो अगेती वाली शुरुआत में रहते हैं। इनको लगाकर आप अच्छा खासा मुनाफा कमा सकते हैं। उनकी जो लागत है वो भी आपको इस महीने में कम देखने के लिए मिलती है। तो वीडियो की जानकारी आपको पसंद आई तो वीडियो को लाइक कीजिएगा। आपका कोई भी अगर सवाल है तो आप हमसे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। मिलते हैं ऐसी जानकारी के साथ किसी अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।